jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में सात सौ तिरपन नए कोरोना संक्रमित, 2 जनवरी से रोजाना होंगे 1 लाख टेस्ट। झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर की तरह अब एक दिन में संक्रमित मिलने लगे हैं। बता दें शुक्रवार को सबसे ज्यादा सात सौ तिरपन नए संक्रमित मिले हैं। इनमें रांची जिले से सबसे ज्यादा तीन सौ सत्ताईस संक्रमित मिले। वहीं कोडरमा में तिरसठ और धनबाद में इकसठ संक्रमित मिले हैं। बता दें रांची के सांसद संजय सेठ, बड़कागांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद और गुमला एसपी डॉक्टर एहतेशाम बकारी भी संक्रमित हो चुके हैं। तीनों को होम आइसोलेशन में रखा गया है। बता दें राज्य में एक्टिव केस की संख्या इक्कीस सौ से पार हो गई है। इधर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रोजाना एक लाख टेस्ट करने का निर्देश दिया है। बता दें रांची जिले में एक्टिव केस की संख्या आठ सौ अड़तीस हो गई है, जिसमें सात सौ पचास सिम्टोमेटिक हैं। इन्हें होम आइसोलेशन में रखा गया है। रिम्स में ग्यारह और सदर अस्पताल में पंद्रह संक्रमित को भर्ती कराया गया है। वहीं निजी अस्पताल में भी संक्रमितों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। झारखंड में गिरा पारा, सर्द हवाओं से बढ़ी कनकनी। झारखंड में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव समाप्त होते ही शुक्रवार से फिर से ठंड बढ़ने लगी है। पिछले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान में दो से ढाई डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। बता दें आने वाले तीन से चार दिन में न्यूनतम तापमान में फिर से तीन से चार डिग्री तक गिरेगा। न्यूनतम तापमान के सामान्य से कम होने की वजह से कंपकपी और बढ़ेगी। बता दें मौसम पूर्वानुमान में नौ बरस पर शनिवार को राज्य के रांची, खूंटी, डाल्टनगंज, लातेहार, गढ़वा, लोहरदगा, गुमला, चतरा, रामगढ़, हजारीबाग और कोडरमा में न्यूनतम तापमान आठ से नौ डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। इसके चलते यहां ठंड का असर ज्यादा रहेगा। वहीं राज्य के शेष जिला में पारा दस से ग्यारह डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। झारखंड में मिले सात सौ तिरपन मरीज इस प्रकार हैं। रांची तीन सौ सत्ताईस, पूर्वी सिंहभूम चौहत्तर, कोडरमा तिरसठ, धनबाद इकसठ, बोकारो उनचास, हजारीबाग छियालीस, खूंटी चौबीस, देवघर तेईस, पश्चिमी सिंहभूम बीस, रामगढ़ सत्रह, लोहरदगा दस, पलामू नौ, जामताड़ा पाँच, गिरिडीह पाँच, गोड्डा चार, गुमला चार, लातेहार तीन, साहेबगंज तीन, सरायकेला खरसावां तीन, दुमका दो, सिमडेगा से एक मरीज मिले हैं। झारखंड के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार है। रांची 860, पूर्वी सिंहभूम दो सौ चौदह, कोडरमा तीन सौ अंठावन, धनबाद एक सौ उनासी, बोकारो एक सौ आठ, हजारीबाग एक सौ छः, खूंटी चालीस, देवघर बावन, पश्चिमी सिंहभूम अंठावन, रामगढ़ तीस, लोहरदगा तीन, पलामू सोलह, गिरिडीह बाईस, जामताड़ा आठ, गोड्डा पाँच, गुमला पच्चीस, लातेहार छः, साहेबगंज चार, सरायकेला खरसावां आठ, दुमका ग्यारह, सिमडेगा पाँच, चतरा इक्कीस, गढ़वा पाँच, पाकुड़ में चार मरीज एक्टिव हैं।
कोरोना वैक्सीन लेने वालों में नई लहर का असर नहीं के बराबर। कोरोना वैक्सीन लेने वालों को तीसरी लहर में गंभीर संक्रमण होने की संभावना कम हो सकती है। बता दें, रिम्स के डॉक्टरों ने देश के चार मेडिकल कॉलेजों के साथ मिलकर किए गए शोध पोस्ट कोविड स्टडी में यह बातें सामने आ रही है। बता दें, शोध करीब 1500 ऐसे मरीजों पर किया जा रहा है जिन्होंने कोविड वैक्सीन ली थी और उसके बाद संक्रमित हुए या दूसरी बीमारी से ग्रस्त हुए। ऐसे मरीजों में कोरोना के गंभीर परिणाम नहीं दिखे जा रहे, जबकि जिन मरीजों ने वैक्सीन नहीं ली और बीमार हुए उनमें बीमारी की गंभीरता अधिक देखी जा रही है। बता दें, यह शोध रिम्स के नेतृत्व में पिछले छह माह से की जा रही है, जिसमें देश के अन्य चार प्रमुख मेडिकल संस्थानों को भी रखा गया है। केंद्र का अलर्ट, रांची में सख्ती बढ़ाए। झारखंड खासकर रांची में कोरोना संक्रमण की बढ़ती रफ्तार से केंद्र चिंतित है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने झारखंड के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह को इस बाबत एक पत्र भेजा है। इसमें कोरोना की बढ़ती रफ्तार की ओर ध्यान दिलाते हुए सख्ती का आदेश दिया है। केंद्रीय सचिव ने कहा है कि रांची में संक्रमण की रफ्तार में बहुत तेजी आई है। अगर मरीजों की पहचान देर से हुई तो मौत की दर बढ़ सकती है। बता दें, मुख्यमंत्री ने अपील की है कि मास्क लगाए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, संयम और सतर्कता के साथ नया साल सेलिब्रेट करें, पार्टियों और बेवजह भीड़ भाड़ की जगहों में न जाए, स्वयं के साथ साथ अपने परिजनों की सुरक्षा करें, संक्रमण से बचाव के सभी निर्देशों पर अमल करें। संक्रमण से हम सब मिलकर लड़ेंगे और जीतेंगे भी। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण के बदलते वेरिएंट को समझे और सतर्क रहे। लिपिबद्ध किया जा रहा खरसावां गोलीकांड, अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि झारखंड के सरायकेला जिले से खरसावां के शहीद स्थल की विशेष पृष्ठभूमि रही है। यहाँ बड़ी संख्या में आदिवासी समुदाय के लोगों ने बलिदान दिया है। ऐसे ही देश के विभिन्न क्षेत्रों में आदिवासी समुदाय के लोगों ने कहीं देश के लिए तो कहीं जल जंगल जमीन के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है। खासकर खरसावां गोलीकांड समेत देश के अलग अलग ऐतिहासिक घटनाओं को लिपिबद्ध किया जा रहा है। उनका मंत्रालय आदिवासी बच्चों के लिए हर प्रखंड में एकलव्य विद्यालय खोलेगा। इसके साथ ही उच्च शिक्षा में स्कॉलरशिप भी देगा। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने खरसावां गोलीकांड के शहीदों को श्रद्धांजलि देने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए यह बातें कही। झारखंड में टीकाकरण के लिए किशोरों का पंजीयन शुरू। झारखंड में भी 15 से 18 वर्ष के किशोरों के टीकाकरण के लिए शनिवार से पंजीयन शुरू हो गया है। बता दें, कोविन पोर्टल पर इस आयु वर्ग के किशोरों का पंजीयन शुरू हुआ। हालाँकि पोर्टल के डैशबोर्ड पर अभी यह आंकड़ा स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि अब तक कितने किशोरों का निबंधन हुआ। बता दें, तीन जनवरी से इस आयु वर्ग के किशोरों का टीकाकरण शुरू होगा। कोविन पोर्टल पर मोबाइल नंबर दर्ज कर नया अकाउंट खोलकर पंजीयन कराया जा रहा है। जिन अभिभावकों के अकाउंट पहले से ही कोविन पर खुले हैं, उनके माध्यम से भी पंजीयन हो रहा है। बता दें, पंजीयन के लिए फोटो पहचान पत्र की जरूरत है, जिसमें स्कूल का परिचय पत्र भी मान्य किया गया है। तीन जनवरी से टीका केंद्र पर ऑन साइट पंजीयन भी होगा।
जतरा मेला देखने गई नाबालिग का अपहरण के बाद सामूहिक दुष्कर्म। झारखंड के गुमला जिले में एक नाबालिग का अपहरण कर सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि नाबालिग अपनी सहेली के साथ जतरा मेला देखने महुआ डिप्पा गांव गई थी, जहां से तीन युवकों ने उसका अपहरण कर लिया और उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। जब इस मामले की जानकारी पुलिस को दी गई तो पुलिस ने तीनों आरोपियों को धर दबोचा है। साइबर अपराधियों पर ईडी की नकेल, प्रदीप मंडल का घर सील। झारखंड के जामताड़ा जिले के नारायणपुर थाना क्षेत्र के कुख्यात साइबर अपराधी प्रदीप मंडल के मिर्गा गांव स्थित घर को ईडी ने शुक्रवार को सील कर दिया। जानकारी के अनुसार तीन सदस्यीय टीम नारायणपुर थाना पहुंची, जहां से एएसआई राजेश्वर यादव के नेतृत्व में मिर्गा गांव पहुंचकर कुख्यात साइबर अपराधी के घर को सील किया गया। आपको बता दें कि एक माह पूर्व प्रदीप मंडल के घर से एक स्कॉर्पियो को ईडी ने जब्त किया था। उस दौरान ईडी की ओर से प्रदीप मंडल को घर खाली कर देने को कहा गया था, लेकिन उसके द्वारा घर को खाली नहीं किया गया था। एचईसी कर्मियों ने थाली बजाकर जताया विरोध। साल का आखिरी माह दिसंबर एचईसी और एचईसी कर्मियों के लिए तनाव भरा रहा। बता दें 2 दिसंबर को कंपनी के कर्मचारियों ने एक साथ तीनों प्लांट में टूल डाउन स्ट्राइक शुरू किया, जो अभी भी जारी है। बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर कर्मचारियों ने आंदोलन शुरू किया। बता दें 30 दिनों से कर्मचारियों का आंदोलन जारी है। शुक्रवार की शाम सात बजे एचईसी कर्मी एकजुट होकर मुख्यालय के सामने थाली बजाए और थाली बजाकर केंद्र सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाने का प्रयास किया। इस मौके पर कई लोगों ने अपने घरों में भी इस अभियान का समर्थन किया और थाली बजाते हुए फोटो वायरल किया। झारखंड कैडर के नौ आईपीएस अधिकारी को प्रोन्नति। झारखंड सरकार ने झारखंड कैडर के नौ आईपीएस अधिकारियों को प्रोन्नति दी है। बता दें प्रोन्नति के बाद भी यह अधिकारी अगले आदेश तक अपने वर्तमान पद पर बने रहेंगे। शुक्रवार की देर रात झारखंड सरकार की गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी है। बता दें अधिकारियों की प्रोन्नति एक जनवरी से प्रभावी होगी। जो अधिकारी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर हैं उन्हें परफॉर्मेंस प्रोन्नति दी गई है। झारखंड में वापसी के बाद उनका पदस्थापना प्रोन्नत पद पर होगा। नए साल पर रांची में डीजे पर जमकर थिरके लोग। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच राजधानी रांची में नौ वर्ष का स्वागत धूमधाम से किया गया। बता दें शहर में स्थित विभिन्न होटलों में आयोजित पार्टियों में लोग डीजे की धुन पर जमकर थिरके। रात 12 बजते ही आतिशबाजियों के शोर से शहर गूंज उठा। बता दें लोगों ने एक दूसरे को नौ वर्ष की शुभकामनाएं देकर खुशियों का इजहार किया। वहीं नौ बरस की पूर्व संध्या पर होटलों में आयोजित पार्टियों में डीजे नाइट, गाला डिनर सहित कई तरह के विशेष आयोजन किए गए थे, जिनमें लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। बता दें कड़रू स्थित होटल रेडिसन ब्लू में इस बार नौ वर्ष का थीम मास्क रेड रखा गया था। होटल में पार्टी मनाने के लिए पहुंचे लोगों को पहनने के लिए मुखौटा दिया गया था।
नए साल में रिम्स के विभागाध्यक्षों की कुर्सी बदलते ही नाराज दिख रहे डॉक्टर। रिम्स में गुड गवर्नेंस के नाम पर रिम्स के 26 विभाग में से 13 विभागों के विभागाध्यक्ष बदल दिए गए और नियम के विरुद्ध असिस्टेंट प्रोफेसर को एचओडी बना दिया गया। बता दें, यूरोलॉजी, रेडियोथेरेपी सहित अन्य विभाग के ऐसे नाम सूची में डाले गए जिनके चयनित एचओडी उसकी पात्रता तक नहीं रखते। रिम्स शासी परिषद के अध्यक्ष ने इस संबंध में निर्देश जारी किया है। हालांकि इस संबंध में अभी तक विभागीय अधिसूचना जारी नहीं की गई। इस संबंध में बताया जा रहा है कि रिम्स में कई वर्षों से एचओडी का बदलाव नहीं किया गया था। इस बदलाव के बाद उम्मीद है कि नई ऊर्जा और प्लानिंग के साथ सारे एचओडी काम करेंगे। रोटेशन के आधार पर बनाए गए एचओडी का कार्यकाल तीन वर्ष का होगा। रोटेशन के आधार पर एचओडी बनाने को लेकर रिम्स के वरीय डॉक्टरों ने इसका विरोध करना भी शुरू कर दिया है। संक्रमण के बढ़ते मामले के बीच अगले हफ्ता उच्च स्तरीय बैठक। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगले हफ्ते उच्च स्तरीय बैठक कर कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के सभी पहलुओं का आकलन करते हुए जरूरत के अनुसार राज्य सरकार ठोस कदम उठाएगी। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि 15 जनवरी तक राज्य में शत प्रतिशत वयस्कों का टीकाकरण सुनिश्चित करें। जिन्होंने टीके की पहली डोज ले ली है उन्हें उसका ससमय दूसरा डोज भी लगे या सुनिश्चित किया जाए। इसी प्रकार जिन्होंने पहली डोज भी नहीं ली है उन्हें पहली खुराक दे। धन्यवाद। वैसे में आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि कोरोना के बढ़ते मामले के बीच आप कितना सतर्क हैं। आपने कोविड टीका लिया है या नहीं? यदि टीका लिया है तो दोनों डोज लिया है या सिर्फ एक ही डोज लिया है? आप अपना सुझाव अवश्य दें। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.